अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मत मोहम्मदिया, मेरे मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ बुज़ुर्ग, अज़ीज़ भाई और उम्मत मुस्लिमा के मुक़द्दस माएँ और बहनें, अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से आज माह रमज़ान का तीसरा जुम्मा है। रमज़ान शरीफ में उम्मत पर पांच खुसूसी इनाम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि रमज़ान शरीफ के मुताल्लिक़ मेरी उम्मत को ख़ास तौर पर पांच चीज़ें दी गई हैं जो पहली उम्मत को नहीं मिली। नंबर एक, रोज़ेदार के मुंह की बदबू जो भूख की वजह से पैदा होती है, अल्लाह ताला के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। नंबर दो, इनके लिए दरिया की मछलियाँ तक दुआएं मग़फ़िरत करती हैं और अफ़तार के वक़्त तक करती रहती हैं। नंबर थ्री, JANNAT हर रोज़ इनके लिए सजाई जाती है। फिर हक़ ताला शान फ़रमाते हैं कि करीब है कि मेरे बंदे दुनिया की मुशक्क़तें अपने ऊपर से फेंक कर तेरी तरफ आएँ। नंबर चार, इस माह मुबारक में सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में इन बुराइयों की तरफ नहीं पहुँच सकते जिन तरफ जिनकी तरफ से गैर रमज़ान में पहुँचते हैं। यानी रमज़ान में शयातीन कैद होने की बिना पर रोज़ेदारों को गुनाहों पर नहीं उभार सकते, लेकिन इंसान का नफ्स गुनाह कराने में शयातीन से कम नहीं है और गुनाहों का जिसका भी गुनाहों की पटरी पर चलता रहता है, ताहम फिर भी गुनाहों की कमी और इबादत की कसरत हर शख्स का हर शख्स मुशाहिदा करता है। नंबर पाँच, रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ेदारों के लिए मग़फ़िरत की जाती है। सहाबा कराम रज़ी अन्हु ने अर्ज़ किया कि ये शब मग़फ़िरत शब कदर है। फरमाया नहीं, बल्कि दस्तूर ये है कि मज़दूर का काम ख़त्म होने के वक़्त मज़दूरी दी जाए। फ़ायदे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी अक, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी उम्मत को क्या क्या नेमतें मिली हैं, आप भी मज़कूरा इनामात पर गौर करें। अपने रोज़ा को गुनाहों को आलूदगी से दूर रखें और ज़िक्र, तिलावत और दुरूद सलाम की कसरत से आरास्ता रखें और ज़्यादा से ज़्यादा मज़कूरा इनामात से मुस्तहिक हों। माह रमज़ान के फ़ज़ाइल और मसाइल बयान हो रहे हैं, तो आज सबसे अहम जो बात है वो अब आ रही है इस किताब की, वो ये है कि एक रोज़े का बदला।
अब सुनिए, हज़रत अबू मसूद गफ़ारी रज़ी अन्हो से रिवायत है कि फ़रमाते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चाँद नज़र आने पर यह इरशाद फरमाते हुए सुना, अगर लोगों को ये मालूम हो जाए कि Ramzan al- Mubarak की क्या हकीकत है तो मेरी उम्मत ये तमन्ना करे कि सारा साल रमज़ान ही हो जाए। फिर कबीला ख़ज़ा के एक शख्स ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के नबी, रमज़ान के बारे में हमें कुछ बतलाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, Ramzan al- Mubarak के लिए JANNAT शुरू साल से आखिर साल तक सजाई जाती है। जब रमज़ान शरीफ का पहला दिन होता तो अर्श इलाही के नीचे से एक हवा चलती जिससे JANNAT के दरख्तों के पत्ते हिलने और बजने लगते और हूरें अर्ज़ करती हैं, ए अल्लाह, इस मुबारक महीने में हमारे लिए बंदों में से कुछ शौहर मुकर्रर कर दीजिए जिनसे हम अपनी आँखें ठंडी करें और वो हमसे अपनी आँखें ठंडी करें। इसके बाद फिर आप आपने फरमाया, कोई बंदा ऐसा नहीं है कि रमज़ान शरीफ का रोज़ा रखे, मगर ये बात है कि इसकी शादी ऐसी हूर से कर दी जाती है जो एक ही मोती से बने हुए ख़ैमे में होती है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कलाम पाक में फरमाया है। हूरुम मक़सूरातुन फ़िल ख़याम, यानी हूरें हैं जो ख़ैमों में रुकी रहने वाली, और इन औरतों में से हर औरत के जिस्म पर सत्तर किस्म के लिबास होंगे जिनमें से हर लिबास का रंग दूसरे लिबास से मुख्तलिफ होगा। इन्हें सत्तर किस्म की खुशबू दी जाएगी जिनमें से हर इत्र का अंदाज़ दूसरे से जुदा होगा, और इन और और इनमें से हर औरत की खिदमत और ज़रूरत के लिए सत्तर हज़ार नौकरानियाँ और सत्तर हज़ार ख़ादिम होंगे। हर ख़ादिम के साथ एक सोने का बड़ा प्याला होगा जिसमें कई किस्म का खाना होगा और वो खाना इस कदर लज़ीज़ होगा कि इसके आखिरी लुक़मे की लज़्ज़त पहले लुक़मे की लज़्ज़त से कहीं ज़्यादा होगी। और इनमें से हर औरत के लिए सुर्ख याकूत के तख़्त होंगे। हर तख़्त पर हर हर तख़्त पर सत्तर बिस्तरे होंगे जिनके अस्तर मोटे रेशम के होंगे और हर बिस्तरे पर सत्तर गद्दे होंगे और इसके ख़ाविंद को भी इसी तरह सब कुछ दिया जाएगा और वो मोतियों से जड़े हुए सुर्ख याकूत के एक तख़्त पर बैठा होगा। इसके हाथों में दो कंगन होंगे। ये Ramzan al- Mubarak के हर रोज़े का बदला है। फिर से मैं बात दोहरा रहा हूँ, ये Ramzan al- Mubarak के हर रोज़े का बदला है।
ख्वाह जो शख्स भी रोज़े रखे और रोज़ादार ने रोज़ा के अलावा जो नेकियां और अमाल सालेह किए हैं, इनका अजर व सवाब इसके अलावा है। मज़कूरा सवाब ज़रूर मज़कूरा सवाब सिर्फ़ रोज़ा रखने का है। फ़ायदा बार बार इस हदीस को पढ़ें और गौर करें कि Ramzan al- Mubarak के सिर्फ़ एक रोज़े का कितना अज़ीम अजर व सवाब है और रोज़े पाबंदी से रखें और अपने तमाम अज़ा को गुनाहों से बचाने का ख़ास ख़याल रखें। तसव्वुर तो करें, ख़यालों तो ख़यालों में तो जाएं, मज़ा ना आए तो फिर आप बोलें। हमारे नबी ने ऐसी तो बात नहीं बोली कि मेरी उम्मत को अगर पता चल जाए कि रोज़े का क्या अजर सवाब है तो मेरी उम्मत तमन्ना करेगी कि हर पूरे साल ये रोज़े चलते रहें। ज़रा तसव्वुर तो करें, क्योंकि जब मैं पढ़ रहा हूँ तो मुझे कितना मज़ा आ रहा है, आप तसव्वुर करें सिर्फ। बस मेरे भाई, जो भी कुछ पढ़ा गया अल्लाह ताला मुझे और आप सबको रोज़े की कदर नसीब फ़रमाए और सुन्नत के मुताबिक रोज़ा रखने की तौफ़ीक़ नसीब अता फ़रमाए। मेरे भाइयों, आज तीसरा जुम्मा है और जुम्मा भी है Ramzan al- Mubarak का है। जुम्मे की फ़ज़ीलत हदीस में वैसे ही बहुत ज़्यादा है और Ramzan Mubarak का जुम्मा तो क्या कहना कि सोने पे सुहागा कि हर अमल का सवाब सत्तर गुना बढ़ जाता है। और जुम्मे की फ़ज़ीलत वैसी ही जो है वो हर अमल का सवाब सत्तर गुना बढ़ जाता है और Ramzan al- Mubarak का जुम्मा सत्तर गुना और बढ़ जाता है। तो ये तो महज़ अल्लाह का बहुत फ़ज़ल व करम है, उसका एहसान है कि हमें अपनी ज़िंदगी में एक और जुम्मा दिखाया। इस जुम्मे की कदर करें और ख़ूब दुआओं का तौबा इस्तिग़फ़ार का एहतमाम करें, ख़ूब दुरूद शरीफ पढ़ें। फ़ज़ाइल अमाल में शेखुल हदीस हज़रत ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं, उन्होंने इसमें इसके बात का तज़किरा किया है कि अल्लाह के नबी को तीन चीज़ें पसंद थीं। वो तीन चीज़ें क्या पसंद थीं दुनिया में? सबसे पहली खुशबू यानी इतर, नंबर दूसरी नमाज, नंबर थ्री अपनी बीवियाँ। अपनी बीवियाँ, दूसरों की बीवियाँ नहीं, अपनी बीवियाँ। तो ये तो अल्लाह के नबी ने तो यानी कि बहुत ही आसान कर दिया हमारे हम उम्मत के लिए कि इतर तो सभी को पसंद होता है, तो आप उसको हमारे नबी को पसंद था तो इस नियत से और लगाएं तो उसका सवाब और बढ़ जाएगा। जिसकी शादी नहीं हुई वो अगर शादी का लायक हो गया तो शादी करे, और जिनकी शादियाँ हो चुकी हैं तो वो अपनी अपनी बीवियों को प्यार करें, ना कि दूसरियों की बीवियों को। ये इंसान की फितरत है कि दूसरी की बीवी और अपने बच्चे अच्छे लगते हैं, तो इसलिए इसको जो है वो ना करें, मुनासिब नहीं है। अपनी बीवियों को ज़्यादा प्यार करें। और नंबर थ्री पर आ जाए नमाज।
अल्लाह के नबी ने आखिरी वक्त में भी नमाज़ की ताकीद की है। तो मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, नमाज़ नमाज़ मत छोड़ें। अभी अभी ही की बात है कि इमाम साहब ही बयान फरमा रहे थे कि भाई शुरू का अशरा माशाअल्लाह फ़जर की नमाज़ में नमाजी हज़रात माशाअल्लाह मस्जिद पूरी भर जाती है, लेकिन अभी ये हो गया है कि आहिस्ता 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 गिनती की जो है वो सात आठ सात आठ सफ़े बन रही हैं। कहाँ शुरू में जो है माशाअल्लाह पंद्रह बीस सत्रह अठारह माशा सफ़े बढ़ रही थी। तो मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, Ramzan al- Mubarak में नमाज़, हर नमाज़ का अजर सवाब सत्तर गुना बढ़ जाता है, बल्कि सत्तर से क्या सत्तर से सात सौ गुना तक। और बहुत से अल्लाह वाले तो ऐसे हैं कि वो बेहिसाब अल्लाह उनको अजर सवाब देते हैं। तो मेरे भाई नमाज़ तो हम पे फ़र्ज़ है, नमाज़ तो किसी सूरत में माफ़ है ही नहीं। अल्लाह की अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नमाज़ मेरी आँखों की ठंडक है। तो मेरे दोस्तों मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, नमाज़ मत छोड़ें, नमाज़ मत छोड़ें। अल्लाह के नबी ने आखिरी वक्त में भी जो है नमाज़ की ताकीद की है, नमाज़ ना छोड़ें। नमाज़ हम पे फ़र्ज़ की गई और और क़यामत के दिन सबसे पहले जो सवाल होगा नमाज़ के मुतालिक ही होगा। तो मेरे भाई नमाज़ मत छोड़ें। बस मेरे भाई जो भी कुछ पढ़ा गया अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अमल करने की तौफ़ीक़ नसीब अता फ़रमाए और इस बात को आगे शेयर करें, क्योंकि ये जो बात होती है ये अच्छा है कि ये तो, और जो नॉन मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, ये उन तक भी बात अगर ये बात अगर आपके तवस्सुत से उन तक भी पहुंच जाए और आप ज़रिया बन जाएं और वो इस्लाम पर आ जाएं तो हमारे सदका जारिया है। और अल्लाह के नबी की भी यही फ़िक्र थी कि किस तरह जो है मेरी उम्मत जो है वो जहन्नुम से बच के JANNAT में जाने वाली बन जाए और जितने भी लोग हैं तो वो मुसलमान हो जाएं। तो इसलिए जो है अपना भी इसमें शेयर डालें, उसको आगे से आगे तक पहुँचाएँ। जो भी कुछ पढ़ा गया कहा गया अल्लाह ताला मुझे और सबको अमल करने की तौफ़ीक़ नसीब अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।